मेश राशी आपके स्वास्थे में सुधार होता दिखाई दे रहा है सेहत की मुश्किलें आपकी दूर होंगी आपके तमाम रुके हुए काम इस समय पूरे होंगे और इस समय आपको संपत्ति का लाभ भी प्रोपल्टी का फायदा भी हो सकता है अगर आप किसी निर्धन व्यक्ति को खाने की वस्तु का दान कर दे तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाभ होगा व्रिशब राशी मानसिक चुनताएं आपकी समाप्त होंगी धन लाब के योग आपके लिए बने हुए हैं इस समय आपको संतान पक्ष का सहयोग भी मिलेगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुनराशी बे वज़ा का तनाव आपको परिशान कर सकता है और इस समय आपकी लापरवाहियों की वज़ा से महत्वपूर काम रुख सकते हैं कर्ज को ले करके थोड़ा प्रेशर हो सकता है थोड़ी परिशानी हो सकती है अगर आप किसी निर्धन व्यक्ति को थोड़े से चावल का दान कर दें तो आपके दिन के मुश्किलें हल हो जाएंगी शुबरंग होगा आसमानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ प्रुतिशत यानि मेहनत ज्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा करकराशी कोई शुब सूचना इस समय आपको मिल सकती है और ये सूचना आपके करियर से जुड़ी हुई दिखाई दे रही है इस समय आपके लिए छोटी यात्रा के योग भी बन रहे है और परिवार में जो मुश्किलें चली आ रही है वो मुश्किलें आपकी हल होने वाले है भगवान शिव को अगर आप जल अर्पित करें तो आपके दिन के मुश्किलें हल हो जाएंगे शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है सिंगराशी आर्थिक स्थिती में फाइनिंशल कंडीशन में आपके सुधार होगा उपहार और सम्मान का आपको लाब मिलेगा ऐसा लग रहा है कि अपने परिवार की जिम्मेदारियों में अपने परिवार के कारियों में आप व्यस्त रहेंगे किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 80 पृतिशत बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी स्वास्ट में सुधार होता दिख रहा है रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होने वाले हैं करियर से जुड़ी हुई जो भी समस्याएं हैं आपकी वो समस्याएं हल होंगी खाने पीने की चीज़ का अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा सफेर और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सबसे ज़्यादा आपका भाग्य होगा 90 प्रतिशन तुलाराशी बेवज़ा की दोड़ भाग आपके साथ दिख रही है धन के खर्चों से आपको परिशानी होगी महत्वपूर्ण निर्ड़े अगर अभी टाल दें तो आपके लिए बहतर होगा किसी निर्धन व्यक्ति को थोड़े से चावल का दान कर दें तो आपका दिन शुब हो जाएगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत जादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा व्रिश्चिक राशी रुका हुआ धन इस समय आपको प्राप्त होगा करियर के सारे काम इस समय आपके पूरे होंगे हो सकता है कोई वाहन खरीदे या कोई संपत्ति खरीदे उसका लाब होता हुआ भी दिखाई दे रहा है किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी स्थान परिवर्तन हो सकता है चेंज ऑफ प्लेस के लिए तयार हो जाईए कोई उपहार या सम्मान इस समय आपको मिल सकता है और साथी साथ करियर में आपकी जिम्मेदारियां भी इस समय बढ़ेंगी खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सअसी प्रतिशत यानि बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी आपका तनाव कम होता जाएगा बहुत हद तक आपके टेंशन्स कम होंगे परिवार की तमान समस्याएं आपकी हल होने वाली हैं करियर की बाधाएं इस समय आपकी दूर होंगी भगवान शिव को अगर एक लोटा जल आप अर्पित कर दें तो आपका दिन और भी जादा शुब रहेगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 प्रतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी जिम्मेदारिया आपकी बढ़ने वाली हैं अपने कारिक्षेत्र में अपने आफिस में विवादों से बचाव करें खान पान में अगर आप सावधानी रखें तो आपका दिन बहुत ज़्यादा ठीक हो जाएगा किसी निर्धन व्यक्ति को चावल का दान करें दिन की मुश्किले आपकी समाप्त होंगी शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है साथ पृतिशत यानि मेहनत ज़्यादा होगी भाग्य थोड़ा कम रहेगा मीन राशी काम की अधिक्ता आपके लिए दिखाई दे रही है हाना कि कारिक्षेत्र में आपको सम्मान भी मिलेगा और अगर आप अविवाहित हैं तो इस समय आपका विवाह तै हो सकता है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब रहेगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है प्रुबरे के साथ बना हुआ है